Hello friends, welcome to Gargi classes. आज डेट है 19 सितंबर 2020 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस में Editorial Discussion में आज कौन-कौन से आर्टिकल्स अपन डिस्कस करेंगे। आज अपन तीन आर्टिकल्स डिस्कस करेंगे। पहला आर्टिकल है बिटवीन हेट एंड स्टेट, ये दूसरा आर्टिकल देखेंगे टॉक it through, ये वैक्सीन से रिलेटेड है, कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड है। और ये वाला आर्टिकल है जो अभी दिल्ली राइट से रिलेटेड चार्जशीट जो पुलिस ने सबमिट की है उससे रिलेटेड है ये, ठीक है। तो चलिए इसमें अपन ये देखेंगे कि जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है इंडिया का वो किस तरीके से काम कर रहा है, क्या-क्या कमियां हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं बिटवीन हेट एंड स्टेट, ये प्रताप सिंह भानु के द्वारा, प्रताप भानु के द्वारा लिखा हुआ ये आर्टिकल है। इसमें ये बताया गया है कि फ्री स्पीच का अगर ज्यूरिस्प्रूडेंस अगर देखें इंडिया में तो इसके अंदर एक हिस्ट्री रिपीट होती रहती है कि फ्री स्पीच के बेसिस पे जितने भी केसेस आते हैं ना उसको कैसे टैकल किया जाता है। तो एक ट्रेजेडी ख़त्म होती नहीं है कि दूसरी ट्रेजेडी आ जाती है फ्री स्पीच के नाम पर। आज कोई भी अगर कोई कैंपेन कर रहा है तो उसमें हेट स्पीच या फिर ऑफेंसिव स्पीच बोल देता है और फिर ये क्लेम करता है कि भाई हमारे पास में राइट है आर्टिकल अंडर नाइन, आर्टिकल 19 के अंडर में। तो पॉइंट ये आता है कि वहाँ पर आर्टिकल 19 में जो सेक्शन, जो क्लॉज 2 है ना, वो रेस्ट्रिक्शन भी तो लगाता है ना रीजनेबल, तो उन चीज़ों को भी अपने को ध्यान रखने की ज़रूरत है। तो पॉइंट यहाँ पर है कि अभी जो सुदर्शन टीवी का जो केस आया है जिसमें बिंदास बोल करके एक शो था जिसमें यूपीएससी जिहाद करके एक आई, एक आर्टिकल एक पॉइंट के ऊपर पूरा ये शो आने वाला था, तो उस पर सुप्रीम कोर्ट ने प्रायर रिस्ट्रेंट लगा दिया। प्रायर रिस्ट्रेंट का मतलब क्या होता है कि आप कहीं कोई प्रोग्राम ब्रॉडकास्ट करो तो उसके पहले ही आप उसको चेक करो और अगर उसमें कोई ऐसे कंटेंट है जो कि कम्युनल हार्मनी को डीस्टेबलाइज कर सकते हैं तो उसको रोक दो, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट जो है वो इस प्रोविज़न को, प्रायर रिस्ट्रेंट के प्रोविज़न को स्पेरिंगली यूज़ करता है और करना भी चाहिए ये, ठीक है। तो इसमें चेक ये किया जाता है कि जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का जो स्टेटस है, कॉन्स्टिट्यूशन में हमारी जो लिमिट्स दी हुई है, उन लिमिट्स को तो कहीं वो स्पीच या वो कंटेंट कहीं ब्रीच नहीं कर रहा है, ये देखने वाली बात होती है। तो हेट स्पीच को रेगुलेट करना हमेशा एक तरीके से थोड़ा सा एक ट्रिकी रहता है क्योंकि आपको डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है ऑफेंसिव स्पीच और हेट स्पीच में। जब हेट स्पीच की बात आती है तो हेट स्पीच हमेशा एक कम्युनिटी को टारगेट करता है या फिर उस कम्युनिटी को डिग्रेड करने की कोशिश करता है, डिफेम करने की कोशिश करता है। तो सुदर्शन टीवी का अगर इशू अगर देखें तो जो पब्लिक डोमेन में जो मटेरियल अवेलेबल है तो वो क्लियर कट एक चीज़ बताता है कि ये हेट स्पीच ही है, जहाँ कि कहीं ना कहीं बैड शेडो के अंदर एक कम्युनिटी को शो करने की कोशिश कर रहा है। तो जो कोर्ट ने जो इंटरिम रिस्ट्रेंट ऑर्डर पास किया है तो ये सोच के किया है कि कैसे भी करके इस मैटर को सॉर्ट आउट किया जाए, सेटल किया जाए और एक केयरफुल कंसिडरेशन बेस जिससे कि कंटेंट का पता किया जाए कि वाकई में कंटेंट गड़बड़ है या नहीं, उसके बेसिस पे ये इंटरिम ऑर्डर दिया गया है।
तो यहाँ पर पॉइंट ये आता है कि डेमोक्रेसी और फ्रीडम के लिए इस तरीके से अगर केसेस आते रहेंगे ना, तो आने वाले टाइम पे और भी बुरे दिन देखने को मिल सकते हैं। क्योंकि 1951 मतलब 1947 में इंडिपेंडेंस के बाद में जब 1950 में हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमने एक तरीके से लागू कर दिया था, तो उसके बाद से लेके अब तक बहुत सारे केसेज आए हैं। तो जैसे ही फर्स्ट अमेंडमेंट हुआ था, नाइन्थ शेड्यूल को ऐड किया गया था ना, तो उसमें भी आप देख सकते हो कि जो उस टाइम हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू, उन्हीं के टाइम पे आ गया था फर्स्ट अमेंडमेंट, तो 1951 में ही, ठीक है। तो उस अमेंडमेंट का जो बेसिस था, तो आप देखोगे कि जो लोग लिबरल वैल्यूज़ के बेसिस पे जिन्होंने फ्रीडम स्ट्रगल किया था, वो लोग भी कहीं ना कहीं उन वैल्यूज़ से दूर जाते हुए दिखाई दिए थे। क्योंकि आपको क्या होता है कि कुछ जगहों पर डिस्टिंक्शन, एक लाइन खींचनी पड़ती है कि भाई इस लाइन को क्रॉस मत करो, इसके लाइन के क्रॉस करने के बाद में स्टेट अपनी पावर अप्लाई करना शुरू कर देगा। तो लिबरल्स क्या होता है, लिबरल आइडियोलॉजी क्या होती है कि इंडिविजुअल को पूरा फ्रीडम दे दे कि भाई आप अपने हिसाब से अपना काम करो और सेल्फ एम्पावरमेंट करो, ठीक है। तो इस तरीके से फर्स्ट अमेंडमेंट जो आया था उसमें बहुत सारे ऐसे कानून रख दिए गए थे उस नाइन्थ शेड्यूल में जिनको कि कोई क्लेम ना कर सके, ना कोई ब्लेम कर सके। तो इस तरीके से आपने कुछ इंडिविजुअल्स को या कुछ एक सेक्शन ऑफ सोसाइटी को प्रोटेक्ट करने के लिए दूसरे सेक्शन ऑफ सोसाइटी को कहीं ना कहीं दूर कर दिया, उनको अपनी इंडिविजुअलिज्म के ऊपर काम करने से दूर रख दिया। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो प्रॉब्लम जो थी वो प्रॉब्लम ही आज हम देख पा रहे हैं, जहाँ पे गवर्नमेंट को कहीं ना कहीं एक डर सा लगा रहता है, या फिर गवर्नमेंट हमेशा से एक कोशिश करती रहती है कि कैसे भी करके हमारे देश में कम्युनल जो इश्यूज़ हैं वो रुके रहे। क्योंकि इंडिया पाकिस्तान का जब से पार्टीशन हुआ है ना, तब से ये फियर तो हमेशा से रहता है कि कम्युनल वायलेंस कहीं क्रिएट ना हो जाए, क्योंकि कम्युनल बेसिस पे ही तो डिवीज़न हुआ था इंडिया का। तो गवर्नमेंट जो है वो इस चीज़ को रोकने की कोशिश भी करती है, तो इस वजह से स्पीच को रेगुलेट भी करने की बहुत सारी पावर अपने हाथ में ले रखी है। तो इससे क्या होता है कि आप अल्टीमेटली मेन टारगेट तो क्या अपना कि इंडिया का जो रिपब्लिक है, हमारा जो गणतंत्र है, लोकतंत्र है, इसकी फ्रेजाइलिटी को हम प्रोटेक्ट करना चाह रहे थे, क्योंकि नया नया देश बना ही था उस टाइम पे, तो उसकी प्रोटेक्शन की ज़रूरत भी तो थी। तो इसलिए अल्टीमेटली स्पीच को रेगुलेट करना एक आप अपने आप में एक इनएविटेबल या फिर अनअवॉइडेबल एक स्टेप बन गया था, जो कि गवर्नमेंट ने करनी शुरू की थी। तो ऐसे क्या होता है कि हेट और वायलेंस जो है वो स्टेट को अपने खुद के लिबरल कमिटमेंट से भटकने पे मजबूर कर देता है कि जहां हमारा कॉन्स्टिट्यूशन फंडामेंटल राइट्स की बात करता है, वहां पर हम धीरे-धीरे आते क्या करते हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज़ को भी असर्ट इंसर्ट कर देते हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। इस तरीके से क्या हो गया, स्टेट जो है वो जो लिबरल कमिटमेंट शुरू में लिए गए थे ना, उनसे धीरे-धीरे अपने स्टेटमेंट से मुकरता हुआ दिखाई देता है। तो अगर हम फ्री स्पीच की जर्नी को अगर देखें तो लिबरल्स ने अभी तक ऐसा कोई काम नहीं किया है या फिर कभी भी इस चीज़ को ध्यान में नहीं रखा है कि भाई रिपब्लिक ऑफ इंडिया जो है उसके आइडिया को हम डिफेंड करें। ठीक है, यहाँ पे एक आयरनी आ रही है क्योंकि फ्रीडम स्ट्रगल के टाइम पे जो पॉलिटिकल लीडर्स थे ना, तो उनका तो आइडिया ही अलग था कि कैसे भी करके इंग्लिश से हम फ्री हों और सबको each and every individual should have their right to enhance themselves. ठीक है, तो खुद को कैसे इंप्रूव करें उस चीज़ के लिए उनको राइट दिए जाएं। तो आज जो पॉलिटिक्स चलती है उसमें रिपब्लिक ऑफ इंडिया या रिपब्लिक जो है ना उसको डिफेंड करने के लिए ज़्यादा कोशिश नहीं की जाती है, चाहे वो कितने ही लॉज आ जाए, कितने ही इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश कर दिए जाएं। तो जो ये राइट्स है ना, जहाँ पे इनको प्रोटेक्ट करने के लिए कि हाँ भाई कोई हेट स्पीच तो नहीं दे रहा है, उसको स्प्रेड होने से रोकने के लिए अगर कोई कुछ कर रहा है ना, तो वो अपनी खुद की रिक्वायरमेंट, जैसे कि पॉलिटिकल इश्यूज, जैसे कि कोई इशू भी आ गया तो उसको पॉलिटिसाइज करना, ठीक है, और उसको कैसे भी करके अपने पॉलिटिकल गेन में कन्वर्ट करना, ये ही एक टारगेट रह गया है आज के टाइम पे जो लिबरल्स रह चुके हैं। तो जब भी इस, इन चीज़ों को सवाल किया जाता है ना कि फ्री स्पीच को जब वेपनाइज किया जाता है, तो एक आर्ग्यूमेंट निकल के आता है कि भाई लिबरल्स की जो हिपोक्रेसी है ना, that means कि लिबरल्स बोलते तो ये हैं कि ईच एंड एवरी इंडिविजुअल अब खुद से अपने आप को एक्सप्लोर करे, एम्पावर करे, बट रियलिटी में जब देखा जाए तो वो केवल और केवल खुद के गेन के लिए इस हेट स्पीच या फ्री स्पीच के आर्ग्यूमेंट को कहीं ना कहीं अपने लिए यूज़ करते हुए दिखाई देते हैं। तो वो अल्टीमेटली हो क्या जाता है कि जब पावर में कोई भी पार्टी आ गई, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी आ गई, तो उनके अगेंस्ट में कोई भी अगर डिसेंट भी शो करेगा ना, तो उसको दबाने की कोशिश की जाएगी। तो कहने का मतलब ये हो गया कि एक बार हेट स्पीच की वजह से पूरे इंडिया में या फिर कहीं एक पर्टिकुलर पार्ट में अन, मतलब इंस्टेबिलिटी आ गई, तो गवर्नमेंट क्या करेगी, जो रूलिंग पावर है जिसको स्टेट अपन कंसिडर करते हैं, वो क्या करेंगे, लॉ बना देंगे कि भाई किस तरीके से हेट स्पीच को रेगुलेट किया जाए। अब हेट स्पीच को रेगुलेट करने के लिए आपने लॉ बना दिया, अब जो स्टेट है वो अपने हिसाब से अपने अगेंस्ट में आने वाले जितने भी आर्ग्यूमेंट्स हैं तो उनको दबाने की कोशिश करेगा कि नहीं। ये एक बहुत बड़ी आयरनी है इन एक तरफ स्टेट की और दूसरी तरफ हेट स्पीच का यूज़ करना। तो ये जो अनईजी इक्विलिब्रियम अपन देख रहे हैं ना, एक अनकंफर्टेबल साम्य कि हाँ एक चीज़ को हम कम करें तो दूसरी चीज़ अपने आप ही बढ़ रही है, और इसमें दोनों में फ़ायदा किसी का नहीं है, अल्टीमेटली लोगों को ही कहीं ना कहीं समस्याओं का सामना करना पड़ता है, देख, देखना पड़ता है। तो इस अनईजी इक्विलिब्रियम में भी कैसे जैसे करके इंडियन डेमोक्रेसी है वो सर्वाइव कर रही है, क्योंकि हेट स्पीच का कहीं ना कहीं आप देखोगे कि अभी तक भी इतना ज़्यादा आउटब्रेक नहीं हुआ है जिसकी वजह से हमारा डेमोक्रेटिक सिस्टम कोलैप्स कर जाए। ये थोड़ा सा हम कह सकते हैं कि हेट स्पीच कहीं लिमिट में है, पर स्टेट पावर जब इस स्टेट जब इस पावर का यूज़ करना शुरू कर देता ना अनजस्टिफाइड मैनर में, बस ये कि हमारे अगेंस्ट में कोई बोले ना, तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा सवाल उठ के आता है और क्राइसिस और भी ज़्यादा डीप हो जाता है और भी ज़्यादा गहरा बन जाता है जब एक तरफ हेट स्पीच लगातार बनती जाती है और दूसरी तरफ उस हेट स्पीच को दबाने के लिए बहुत सारे पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेज देखने पड़ते हैं कम्युनिटी लेवल पे। तो ये वैसी सिचुएशन बन जाती है जैसे कि रवांडा में दो जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं वहाँ पर बनी थी, ठीक है, 1982 या 1992 के टाइम की बात है। बहुत गजब के मतलब वायलेंस हुए थे उस टाइम पे। तो इवन जो कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन मीडियम्स जो थे ना, वो भी कम्युनिटीज़ को टारगेट करने के लिए यूज़ करना शुरू हो गए थे। तो यहाँ पर यही एक रीज़न है कि जब आप एक किसी कम्युनिटी को आप टारगेट करना शुरू कर देते हो तो आपको प्रायर रिस्ट्रेंट रखने की ज़रूरत होती है कि स्पीच जो है वो कहीं कम्युनल हार्मनी को वायलेट ना कर दे। तो अब बात ये आती है कि जब एक तरफ आप हेट स्पीच की बात करते हो, दूसरी तरफ धीरे धीरे स्टेट उस हेट स्पीच को दबाने के लिए अथॉरिटेरियन बन जाता है, जैसे चाइना में होता है, चाइना की जो मीडिया है वो ओपनली नहीं बोल सकती। तो दोनों के बीच में एक डिलेमा आ जाता है, एक दुविधा बन के निकल के आ जाती है। तो जहाँ तक अगर अपन देखें तो हमारे यहाँ पर स्पीच को रेगुलेट करने के लिए बहुत सारे कानून ऑलरेडी प्रेजेंट हैं, ठीक है, और हर एक जो कानून है जो स्पीच को रेगुलेट करने की बात करता है, तो वहाँ पर जब स्टेट उसको एक्सरसाइज करता ना अपनी पावर को, तो ये नहीं देखता कि किस इंटेंशन के साथ में वो कानून बना था, बस अपनी खुद की पावर को ऑगमेंट, मतलब अपनी खुद की ताकत को, पावर को इंक्रीज करने में वो यूज़ करना शुरू कर देता है, ठीक है। तो इस तरीके से आज अगर अपन देखें करंट कंटेक्स्ट में, तो इसी चीज़ को हम रिपीट होते हुए देख रहे हैं कि जो इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशंस है ना, जिनका यूज़ होना चाहिए एम्पावरमेंट के लिए, वो कहीं ना कहीं क्रम्बल डाउन कर रहे हैं इस पूरे इशू के अंदर, अपने आप को ओवर, मतलब अपने आप को तो अपलिफ्ट कर रहे हैं, बाकी चीज़ों को डाउन करने की कोशिश कर रहे हैं। फिफ्टीज़ के टाइम पे तो एक तो था हेट स्पीच, दूसरा तरफ था स्टेट। तो स्टेट तो क्या नया नया बना था, तो लोगों की चॉइस थी कि चलो स्टेट को ही चूज़ कर लो, बढ़िया है, देश कम से कम हमारा तो अंग्रेज तो नहीं है। बट आज के टाइम पे दोनों के बीच में आप किसको चूज़ करोगे, हेट स्पीच को चूज़ करोगे या फिर स्टेट को चूज़ करोगे? तो यहाँ पर ये जो डिलेमा ना, ये बहुत भारी बन रहा है धीरे धीरे। तो अगर सुदर्शन टीवी के इस शो से लेकर अगर बैकग्राउंड को हम जानने की कोशिश करें तो हमें एक चीज़ ज़रूर ध्यान देने की ज़रूरत है कि हमारे यहाँ पर किस तरीके की पॉलिटिकल कल्चर चल रही है। क्या इन इश्यूज़ को हमेशा से क्या लीगल डिस्टिंक्शन के बेसिस पे ही सॉल्व करना चाहिए? भाई आप हेट स्पीच को प्रमोट कर रहे हो तो पॉलिटिकल इश्यूज है, हेट स्पीच को दबाने के लिए आप पावर को ऑगमेंट कर रहे हो तो भी पॉलिटिकल इशू है। और हेट स्पीच आ कहाँ से रही है? सोसाइटी से ही तो आ रही है। तो अल्टीमेटली हेट स्पीच एक प्रॉब्लम कहाँ से बन के आ रही है? सोशल और पॉलिटिकल प्रॉब्लम है।
जो कि फ्री स्पीच के नाम पे कहीं ना कहीं गलत तरीके से यूज़ किया जा रहा है फ्री स्पीच का जो हमारा राइट है उसको। तो ओवर रिलायंस अगर हम ज़्यादा रखेंगे, मतलब ओवर रिलायंस का मतलब अगर ज़्यादा निर्भरता हम जुडिशरी पे रखेंगे, लीगल इंस्ट्रूमेंट्स पे रखेंगे, तो क्या वो वाकई में इन इश्यूज़ को सॉर्ट आउट कर सकता है? क्योंकि देखो जुडिशरी तो जो है फैक्ट्स के ऊपर बेसिस देखती है कि हाँ भाई ये एविडेंस है, इसके बेसिस पे इसने हेटफुल स्पीच दिया है तो इसको जेल में डाल दो, और इसने नहीं दिया इसको फ्री कर दो। तो अल्टीमेटली वो कोई ब्रॉडर पर्सपेक्टिव थोड़ा ना देख पाते हैं। तो फ्री स्पीच के बेसिस पे ये इतने सारे इश्यूज अपने को देखने को पड़ते हैं। अब अगर फ्री स्पीच को अपहेल्ड करते हैं तो ये हेट स्पीच आती है, और हेट स्पीच को आप कर्व करते हो तो स्टेट अथॉरिटेरियन बन जाता है, तो वो भी प्रॉब्लम है हमारी डेमोक्रेसी के लिए। तो यहाँ पर हम कुछ लेसन सीख सकते हैं। पहला, देखो लार्जर पॉलिटिक्स में अगर अपन देखें ना, तो जहाँ जहाँ पर भी लिबरल्स की बात की जाती है तो लिबरल्स को एक तरीके से उनकी पॉलि-, पार्टी पॉलिटिक्स होती है ना, वो दबाने की कोशिश करती है कि भाई तू ज़्यादा ओपन मत बन, पार्टी के आइडियोलॉजी को ही तो फॉलो कर। तो वो अपने आप को विक्टिमहुड बना देता है कि हाँ भाई मेरे साथ तो बहुत ज़्यादा परेशानियाँ हो रही हैं, और फिर इस वजह से वो पॉलिटिकल गेन के लिए इन चीज़ों को यूज़ करता है। कहने का मतलब है जो एक नॉर्मल इशू है, एक सोशल इशू है, उसको पॉलिटिक्स में ले जाया जाता है। तो एक तो बन जाता है लार्जर पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव, जहां पे लिबरल्स फंसे हुए खुद को पाते हैं और उसका यूज़ करते हैं पॉलिटिकल गेन के लिए। पहला लेसन तो ये है। तो यहाँ पर ज़रूरत है एक फाइन डिस्टिंक्शन की, हमें बहुत ज़रूरी है, करना भी चाहिए कि एक डिफरेंस बनाएं कि स्पीच का मतलब क्या है, कौन सा स्पीच नॉर्मल है, कौन सा हेट है, कौन सा ऑफेंसिव है। तो ये एक डिस्टिंक्शन क्रिएट करना बहुत ज़रूरी है और करना चाहिए और कर सकते हैं अपन आराम से। सच तो ये है कि जितना ज़्यादा स्टेट रेगुलेट करता है उतना ही ज़्यादा इश्यूज पॉलिटिसाइज होते चले जाते हैं, और अल्टीमेटली स्टेट जो है, कहने का मतलब गवर्नमेंट की बात हो रही है, ठीक है, तो अल्टीमेटली स्टेट जो है वो अगर स्टेट के अगेंस्ट में कोई बोलता है ना तो उसको दबाना शुरू कर देती है, डिसेंट को दबाना शुरू कर देती है, क्योंकि स्टेट के हाथ में बहुत सारे पावर आ गए, ठीक है। तो इस तरीके से पहला लेसन ये सीखते हैं अपन कि पॉलिटिसाइजेशन हो जाता है, स्टेट ज़्यादा पावरफुल हो जाता है। दूसरा, हमारे यहाँ पर लॉज तो बहुत सारे पड़े हैं, बहुत सारे रेगुलेशन करने के लिए बहुत सारे कानून पड़े हैं ऑलरेडी। जैसे कि अगर सुदर्शन टीवी का केस ही देखें तो केबल ब्रॉडकास्टर एक्ट है, पर उस एक्ट के अंडर में क्या एनफ रिस्ट्रेंट्स को प्रोवाइड किया जा रहा है या नहीं, वो एक सवाल है। क्योंकि ये जो भी एक्ट्स हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं ना, ये इनएफेक्टिव साबित होते जा रहे हैं just because of their dysfunctioning, कि वो फंक्शन ही नहीं करना चाहते।
तो क्या डिसफंक्शनल का जो इशू है, काम ना करना इंस्टीट्यूशन का एक इशू है, तो एक नया इंस्टीट्यूट बनाना सही रहेगा? किसी भी तरीके से बिल्कुल ही पॉसिबल सही बात नहीं रहेगी। तो अगर नया कानून लेकर के आए तो वो सही बात नहीं होगी। यहाँ पर एक बड़ी अच्छी बात बता रहे हैं राइटर कि भाई कानून चाहे कैसा भी हो, कानून अगर आपके पास एक भी है और पॉलिटिकल कल्चर अगर आपका अच्छा है ना, तो आप अपने आप ही प्रॉपर रेगुलेट कर पाओगे। ये भीमराव अंबेडकर जी ने भी कहा था कि भाई आप कॉन्स्टिट्यूशन चाहे कितना ही अच्छा बनाओ, इसको इम्प्लीमेंट करने वाले लोग जब एथिकली परफॉर्म करेंगे ना, तो बुरे से बुरा कॉन्स्टिट्यूशन भी अच्छे से अच्छा परफॉर्म कर जाएगा, और अच्छे से अच्छा कॉन्स्टिट्यूशन भी बुरा परफॉर्म कर जाता है जब उसको इम्प्लीमेंट या जो लीडर्स होते हैं वो एक तरीके से एथिकली बहुत वीक होते हैं। वो ही चीज़ यहाँ पर अप्लाई हो रही है। ऐसे ही तीसरा लेसन यहाँ से क्या सीख सकते हैं कि हमारे यहाँ पर जो डेमोक्रेटिक डेलिब्रेशन का जो सिस्टम होना चाहिए ना, कि डेमोक्रेसी में क्या होती है वही चीज़, एक ने अपना आइडिया दिया that is thesis, उसका ऑपोजिशन किया, उसने बोला बोला मैं एंटीथीसिस देता हूँ, और इन दोनों के डेलिब्रेशन से बातचीत करने के बाद में फिर अल्टीमेटली निकल के आता है सिंथेसिस कि हाँ जी दोनों पार्टीज़ की बात मान ली, दोनों अपोजिशन में बैठे थे। तो ये जो डेमोक्रेटिक डेलिब्रेशन का जो पार्ट है ना, ये कहीं ना कहीं अब ख़त्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके पीछे वजह क्या है? पॉलिटिकल इकोनॉमी। क्यों? क्योंकि पॉलिटिकल इकोनॉमी क्या होती है इसके अंदर कि जब सोशल मीडिया है आज, जैसे फेसबुक हो गया या कोई इंस्टाग्राम हो गया, कोई भी हो गया फॉर एग्जांपल, तो उनमें आप देखोगे आप अगर पैसा दे देते हो, जो जितना पैसा खर्च करेगा उतना ही वो कंपनी उसको प्रमोट कर देगी। तो वो तो चलो ठीक है, मोनेटाइजेशन इंसेंटिव बेस्ड पे काम करता है कि पैसे पे बेस्ड पे काम करता है, बट ब्रॉडकास्ट मीडिया है उसको तो हम इंडिपेंडेंट कंसिडर करते हैं ना, फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी बोलते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर भी आज आप देखोगे तो वहाँ पर भी एक तरीके की आपको पॉलिटिकल इकोनॉमी दिखेगी। कैसे कि लाइसेंस जो अब इशू करती है कोई भी गवर्नमेंट, तो लाइसेंस पॉलिटिकल अफेयर अपने आप बन जाता है, क्योंकि गवर्नमेंट रूलिंग पार्टी है, वो यही तो चाहेगी ना कि ऐसे मीडिया में ऐसे ही चैनल्स खुलें जो हमारे गुणगान करे, ठीक है। दूसरी तरफ जो ट्राई जो है हमारे यहाँ पे regulatory authority of India, telecommunication regulatory authority of India, वो स्ट्रक्चर जो है प्राइस का वो भी तो डिसाइड करती है। तो जिन लोगों के पास पैसा कम है वो लोग कैसे असर्ट कर पाएंगे अपने आप को, या फिर किस तरीके से अपना चैनल चलाएंगे या ब्रॉडकास्ट कर पाएंगे अपनी न्यूज़ेस को, ठीक है। तो इस तरीके से कॉन्सिक्वेंस हम देख पाते हैं क्वालिटी और कंपटीशन के नाम पे। तो करंट मीडिया लैंडस्केप को अगर अपन देखें तो न तो वो प्रॉपर मार्केट की तरह काम कर रही है जहाँ पे पूरा पैसा है, और ना फुली स्टेट के हाथ में है। तो हमारे तो हाइब्रिड हो गया सारा का सारा सिस्टम, वही बात मिक्स इकोनॉमी हो गई यहाँ पर भी।
तो अगर ये जो अंडरलाइंग पॉलिटिकल इकोनॉमी है ना मीडिया का, ये अगर टूट जाता है ना तो भी हम कहीं ना कहीं फ्री स्पीच को अपहेल्ड करने में मुश्किल में आ जाएंगे। वो कैसे? जैसे मान लो कोई एक चैनल है ए, उसको अगर कोई पॉलिटिकल आइडियोलॉजी वाले पैसे नहीं देंगे या फिर उनको प्रमोट नहीं करेंगे तो वो जब ऑपोजिशन या दूसरी अगेंस्ट वाली पार्टी जो है वो रूल में आएगी तो उनकी बातों को वो कैसे एक्सपोज करेगा? तो ये भी एक अपने आप में डिलेमा ही बन के निकल के आ रहा है। तो अल्टीमेटली पॉइंट ये आ रहा है कि डेमोक्रेटिक डेलिब्रेशन का जो सिस्टम है हमारे यहाँ पे वो बहुत हद तक टूट चुका है। Discussion होना ज़रूरी है। आज पार्लियामेंट में भी देखो ऑपोजिशन कितना वीक है कि जो रूलिंग पार्टी है वो Discussion ही नहीं करती कोई इश्यूज़ पर। जैसे कि अपन ने एक आर्टिकल डिस्कस किया था जिसमें ये था कि जो अभी करंट गवर्नमेंट आ रही आ, चल रही है, जो वो जैसे ही रूल में आई तो उन्होंने बहुत सारे कानून ऐसे पारित कर दिए जल्दबाजी में कि एक जो डिपार्टमेंटल स्टैंडिंग कमिटीज होती हैं वो भी कॉन्स्टिट्यूट नहीं हो पाई थी। तो आप समझ सकते हो कितना वीक हो रहा है हमारा डेमोक्रेटिक सिस्टम। ठीक है, तो यहाँ पर पॉइंट ये आता है कि हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा और एक सीरियस थिंकिंग करने की ज़रूरत है, सोचने की ज़रूरत है कि जब कोई काम होकर के मार्केट में आ जाए उसके बाद में उसको हम रेगुलेट करें, इसके पहले हम चेक एंड बैलेंस पहले ही डिफाइन कर लेना, जिससे कि बैड मीडिया ड्राइव्स को हम पहले ही रोक दें, जैसे कि ये सुदर्शन टीवी का जो आ रहा है उसके चक्कर में। तो आप इस तरीके से काम करो कि पोस्ट फैक्टो, मतलब जो चीज़ हो चुकी है उसके बाद में पोस्टमार्टम मत करो उसका, ठीक है, आप उसको प्रिवेंटिव मेजर्स के बेसिस पे रेगुलेट करो, क्योंकि अल्टीमेटली सोसाइटी में हमारे हार्मनी बनी रहनी बहुत ज़रूरी है और सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला भी है। तो यहाँ पर पॉइंट ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो काम किया है ना, ये कहीं ना कहीं पार्लियामेंट का डोमेन है, पार्लियामेंट को काम करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने तो चलो सुओ मोटो लिया कि खुद से एक जाके संज्ञान ले लिया, बट रेगुलेटरी फ्रेमवर्क जो है वो कहीं ना कहीं अगर सुप्रीम कोर्ट वहाँ पर अपने आप को असर्ट करता है तो वो ज़्यादा कॉन्फिडेंस क्रिएट नहीं करेगा, क्योंकि लॉ मेकिंग जो है, जो भी कुछ शुरुआत होती है ना कानून बनने की, वो पार्लियामेंट से होनी चाहिए। तो लास्ट में राइटर यही बोलते हैं कि अगर कोई हम स्पीच को रेगुलेट करने के लिए कानून बनाते हैं और ये डर देखते हैं कि जो कम्युनिटी में हमारे यहाँ पर एक डर पैदा कर सकता है, तो अल्टीमेटली वो जो कानून होगा ना वो लोगों को ही जज करने वाला है। तो जब ज़्यादा स्पीच को रेगुलेट किया जाता है तो एक चीज़ निकल के आती है, वो ये कि हमेशा से स्पीच को टारगेट करना शुरू कर देते हैं कि लोग बोल क्या रहे हैं या कोई एक इंडिविजुअल बोल क्या रहा है, और जहां पर भी गड़बड़ बोल गया वहीं पर उसको कर्ब कर लो, जेल में टिका दो। ठीक है, तो पहला तो ये हो गया कि आप टारगेट करना शुरू कर देते हो स्पीच को, और दूसरी तरफ आप ये सोचना शुरू कर देते हो कि लोग जो हैं उन पे ट्रस्ट नहीं है।
ठीक है, तो यहाँ पर जो लोगों का विश्वास है ना, वो अगर कम होता चला गया, स्टेट ज़्यादा पावरफुल हो गया तो गड़बड़ है। तो अभी जो सिचुएशन की जो ट्रेजेडी है ना, जहाँ पर हेट स्पीच की हम बात कर रहे हैं, तो कुछ लीडर्स ऐसे होते हैं कि हेट स्पीच का यूज़ इसलिए करते हैं कि भाई हम जैसे ही हेट स्पीच बोलेंगे, किसी एक कम्युनिटी को अगर डिफेम करेंगे तो हम लोगों की नज़रों में पॉपुलर हो जाएंगे। अब होता क्या है, अब जब हेट स्पीच कोई देता है तो भाई उसको स्टेट दबाने की कोशिश करेगा अपनी रेगुलेशंस के बेसिस पे, और जब वो दबाएगा तो डेफिनेटली क्या हो गया कि भाई हाँ लोगों की नज़रों में आ गया। जैसे कि सुदर्शन टीवी का ये शो, अब ये टीवी पे शो आता तो क्या हम इतना जानते नहीं ना, पर सुप्रीम कोर्ट में ये इशू फैल गया तो जो मैसेज जो चाह रहा था ये हेट स्पीच के थ्रू सुदर्शन टीवी बिंदास बोल के थ्रू, वो मैसेज तो सबके पास पहले ही पैसे वैसे ही पहुंच गया। तो इस तरीके से चाहते ना चाहते हुए भी हेट स्पीच के बेसिस पे लोग अपनी पॉपुलैरिटी को गेन करना चाहते हैं तो वो गेन कर ही लेते हैं, चाहे स्टेट अपना रोल प्ले करे या ना करे, करता है तो भी देख लो आप। तो यहाँ पर जब तक लोग ये नहीं चाहते कि भाई जो हेट की पावर है वो स्टेट की पावर और हेट की पावर से खुद को ना बचा लें, तब तक आप कितने ही कानून बना लो वो सारे फेल होंगे। ठीक है, तो इस तरीके से पॉइंट ये निकल के आ रहा है कि भाई सोसाइटी में जो लोग हैं, पॉलिटिकल कल्चर जो है हमारे इंडिया का, वो अच्छा होना ज़रूरी है। फिर देखो कैसे हेट स्पीच अपने आप ही हट जाता है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं, टॉक इट थ्रू। अभी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का जो कोविड नाइन्टीन का वैक्सीन है एस्ट्राजेनेका, उस पर डाउट्स आए थे फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर में। तो ये निकल के आया था कि एक वॉलंटियर जिनकी एज अराउंड सेवेंटी ईयर्स थी, ये आर्टिकल अपन थोड़ा सा डिस्कस कर चुके हैं, तो उनके नर्व में इन्फ्लामेशन देखा गया तो उसको रोक दिया गया था ट्रायल्स को। फिर बारह सितंबर को यूके का जो medicine and heart health care regulatory agency है, उन्होंने ये बताया कि वैक्सीन बिल्कुल सेफ है, तो एक तरीके से ट्रायल हैं वो रिज्यूम कर दिए गए एक इंडिपेंडेंट कमेटी के रिकमेंडेशन के बेसिस पे। ऐसी चीज़, इसी चीज़ को फॉलो करते हुए इंडिया का जो drug controller general of India है, उन्होंने भी परमिशन दे दी इस प्रोजेक्ट को, जो कि इंडिया का एक इंस्टीट्यूशन है that is Serum Institute of India, जो कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के साथ कोलैबोरेट कर रहा है इंडिया की तरफ से। ठीक है, तो सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को भी अलाउ कर दिया कि भाई इंडिया में भी आप ट्रायल रिज्यूम कर सकते हो। बट पॉइंट ये आ रहा है कि अभी भी क्लैरिटी नहीं है कि वैक्सीन जो है वो कब आएगा। अनसर्टेनिटी टाइम फ्रेमवर्क में लगातार बनती रह रही है। एक तरफ हमारे जो हेल्थ मिनिस्टर हैं वो ये कह रहे हैं कि वैक्सीन जो है वो लगभग अर्ली ट्वेंटी ट्वेंटी वन में आ जाएगा, तो दूसरी तरफ उनका राज्यसभा में एक स्टेटमेंट, एक केविएट आया जिसमें उन्होंने बोला कि अभी भी थोड़ा बहुत टाइम लगेगा कि सब लोगों तक पहुंच जाए, मतलब वैक्सीन अवेलेबल तो हो जाएगा इस <clears throat> साल के लास्ट में, सॉरी इस साल के लास्ट तक या 2021 में शुरुआत में, बट सब तक पहुंचना ये अपने आप में एक कॉशियस इशू आ जाता है जिस पे ध्यान देने की ज़रूरत है। तो पॉइंट ये है कि स्केल ऑफ प्रोडक्शन जो है उसको बढ़ाने में थोड़ा टाइम लगेगा और इसके लिए रेगुलेटरी अप्रूवल भी कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा लेवल पर ज़रूरत पड़ती है। डब्ल्यू एच ओ ने एक चीज़ बिल्कुल क्लियर बोली है कि जो वैक्सीन की सप्लाईज हैं वो शुरुआत में शॉर्ट टर्म और मीडियम टर्म में देखें तो वो लिमिटेड ही रहेगी। तो इस टाइम पे जब हमारे यहाँ पर वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा केसेज आ रहे हैं, नंबर मतलब सबसे ज़्यादा केसेस की बात की जाए तो सेकंड मोस्ट इन्फेक्टेड कंट्री है इंडिया, तो वहाँ पर हमें प्रायोरिटी डिसाइड करने की ज़रूरत है। तो कुछ सवाल उठ के आते हैं, पहला कि प्रायोरिटी किसको देंगे, दूसरा कि हम डिफरेंसेस को कैसे बैलेंस करेंगे, कैसे कंपीटिंग जो एजेंसीज है जैसे कि हेल्थ वर्कर है या फिर बूढ़े हैं या जो ऑलरेडी किसी और बीमारी से पीड़ित हैं, उनमें से आप किसको प्रायोरिटी दोगे, या फिर जो क्राउडेड एरियाज है जिनको हॉटस्पॉट डिक्लेयर किया हुआ है, जहां पर हमारा मेन पर्पस होना चाहिए कैसे भी करके टारगेटेड वे में कम्युनिटी ट्रांसमिशन को एक तरीके से कब किया जाए, उनको अपन टारगेट करेंगे, या फिर उन जगहों पे हम ज़्यादा वैक्सीनेशन प्रोवाइड करें जल्दी से जल्दी जिन जगहों पर इकोनॉमी अपने रिवाइवल की तरफ आ सके, क्योंकि इकोनॉमी की इश्यूज भी अब लगातार ग्रेव होते जा रहे हैं इंडिया के लिए। तो इन सवालों के जवाब हमें कहीं ना कहीं ढूंढने की ज़रूरत है। तो पॉइंट ये आता है कि मेडिकल की अगर बात करें तो वहाँ पर जो एथिसिस्ट होते हैं ना, जो नैतिकता की बात करने वाले लोग होते हैं, वो हमेशा से एक ही चीज़ कहते आए हैं कि जब भी कोई मेडिकल रिसर्च हो तो वो ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में होना चाहिए, जिसमें कि आप जो ले मैन है ना, ले पर्सन मतलब कॉमन मैन है, उसके साथ भी Discussion करो। तो कहने का मतलब जब भी कोई रिसर्च हो तो उसमें एक तरफ हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स होने चाहिए, तो साथ में ले पर्सन जो हैं, कॉमन मैन है, उनसे भी आप बातचीत करो, जिससे कि आप वेल टारगेटेड मैनर में आप अपना खुद का रिसर्च डेवलपमेंट कर सको। बट अनफॉर्चुनेटली इंडिया में जो है हमेशा से इस बात को इग्नोर किया गया है, क्योंकि जितना भी हमारे यहाँ पे मेडिकल रिसर्च जो होती है ना, तो जो रिसर्चर्स हैं वो एकेडमिक या फिर एक्टिविस्ट सर्कल से ही बाहर बहुत ही कम निकलते हैं। तो मेडिकल की जो एथिक्स है वो कहीं ना कहीं हमारे यहाँ पर फॉलो नहीं की जा रही, तो इस चीज़ को हमें ध्यान में रखने की ज़रूरत है। साथ में इंडिया जो है वो second worst COVID nineteen infected country है, तो हम अफोर्ड नहीं कर सकते कि इन डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस के आंसर दिए बिना ही हम आगे बढ़ जाएं कि भाई किसको देना है, कौन से रीजन में, कहाँ से हम इकोनॉमी को रिवाइव कर सकते हैं। तो इम्पोर्टेंट डिसीजन जब लिए जाए ना वैक्सीन से रिलेटेड, तो एक हेल्दी इंटरेक्शन होना ज़रूरी है हेल्थ एक्सपर्ट्स के बीच में, सोशल साइंटिस्ट के बीच में, इकोनॉमिस्ट के बीच में और पेशेंट्स के बीच में। ठीक है, इसके लिए हमें अब जल्दी से जल्दी बातचीत शुरू कर देनी चाहिए पब्लिक डोमेन में, ठीक है। तो ये आर्टिकल जो था ना, आप एथिक्स में इसका यूज़ कर सकते हो जब आपकी केस स्टडी आए कि किस तरीके से हम किसी भी आ, कोई पेंडेमिक आउटब्रेक हो गया है या फिर कोई भी इश्यूज़ हैं जिनके ऊपर आपको पॉलिसी फ्रेम करनी है, तो अल्टीमेटली आप जब भी कोई सजेशन दो ना, लास्ट में देखो केस स्टडी में अपन सॉल्यूशंस देते हैं तो लास्ट में पॉलिसी फॉर्मुलेशन की बात अपन जब करें तो ये वाला जो पॉइंट है ना लास्ट वाला, जहाँ पे आप मल्टीपल जो स्टेक होल्डर्स हैं उनका इंटरेक्शन आप इंश्योर करो तो एक अच्छी पॉलिसी फ्रेमवर्क हो सकती है। जैसे कि हमारे लॉज बनते हैं ना, उसमें क्या होता है कि बिल आता है पार्लियामेंट में और उसको सॉरी बिल पार्लियामेंट में आने से पहले गवर्नमेंट जो है वो पब्लिक डोमेन में ड्राफ्ट रिलीज करती है और सजेशंस को ड्रॉ करती है कि हाँ भाई आपके हिसाब से बता दो कि क्या क्या और चेंजेस करने चाहिए इस लॉ में। तो वो जो चीज़ होती है ना, एक डेमोक्रेटिक वे के अंदर जब रिसर्च होगी ना तो और अच्छे आउटकम मिलेंगे। ये चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है, अपन आराम से यूज़ कर कर सकते हैं आंसर राइटिंग में। और I hope आप ये जब इंटरव्यू दो तो डेफिनेटली वहाँ पर भी काम आने वाली लाइन है ये। चलिए नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं, charge sheets and fairy tales. ठीक है, चार्जशीट और इनसे संबंधित अच्छी अच्छी कहानियाँ, ओके, आ, मतलब इनसे संबंधित जो कहानियाँ हैं वो अच्छी नहीं कहानियाँ हैं। ये आर्टिकल लिखा गया है कॉलिन गोंजाल्विस के द्वारा। अभी जो चार्जशीट सबमिट की गई है दिल्ली पुलिस के द्वारा, जिनमें कि पॉलिटिकल एक्टिविस्ट को फ्री किया गया है, तो राइटर ये बोल रहे हैं पॉलिटिकल एक्टिविस्ट जिन्होंने कोई ऐसा काम नहीं किया जिसमें उनको बंदूक उठा के गोली चलाने की ज़रूरत पड़ी हो या फिर बॉम्ब फेंका हो, बस केवल एक वेपन यूज़ किया है, वो थी उनकी फियर्स ऑरेटरी, मतलब केवल स्पीच जो उन्होंने दिया वो, मतलब डिक्टेटरशिप या अपन ये कह सकते हैं ना, एक एक लीडर जो होता है जब बोलना शुरू करता है तो सब एकदम सुनना शुरू कर देते हैं, बस उन्होंने वो अपना वेपन यूज़ किया। और ये बिलीफ कि किस तरीके से सोशलिज्म और कैपिटलिज्म इन दोनों को हम सेपरेट कर सकते हैं टेररिस्ट केसेस से। कहने का मतलब टेररिस्ट केसेस जो होते हैं, देखो उनको तो डायरेक्टली आइडेंटिफाई कर लिया जाता है, क्योंकि दिखता है कि हाँ कितना डिवेस्टेशन हुआ है, कितना लॉस हुआ है, कितना डिस्ट्रक्शन हुआ है बॉम्ब ब्लास्ट या किसी भी वजह से, तो उसकी वजह से तो आप सीधा केस कर दोगे। पर जब आप अपनी बोली से टेररिस्ट एक्टिविटी से हट कर के आप साइकोलॉजिकल टेररिज्म कर देते हो ना, वो चीज़ कहीं ना कहीं आप कैपिटलाइज करने में मुश्किल हो पाते हो, और उनको फिर बाद में जिन लोगों ने लोगों के दिमाग में एक अशांति पैदा कर दी है तो उनको आप कैसे पनिश करोगे, ये बहुत बड़ा सवाल बनता है। तो जो पॉलिटिकल केस है दिल्ली राइट्स की, जहाँ पर आज के टाइम पे तीन चार यंग पर्सन्स जो हैं उनको कोविड नाइन्टीन इन्फेक्टेड जेल में डाला हुआ है, जिन्होंने बेल की रिक्वायरमेंट रखी थी, उस बेल को रिजेक्ट कर दिया गया।
तो नॉर्मल लैंग्वेज में चार्जशीट जो पुलिस ने सबमिट की है उसमें मेन जो चीज़ थी वो थी कि जो अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट है, जो यूएपीए एक्ट है, उसके अंडर में इन लोगों को जेल दी गई है। और इस चार्जशीट में क्या स्टोरी टेलिंग, स्टोरी बताई गई है, इन्यूएंडो मतलब सजेशंस दे दिए गए, प्रिजम्पशन की पहले से दिमाग लगा लिया कि हाँ भाई इन लोगों ने तो ये सोच के ऐसा किया था, एक्स्ट्रापोलेशन, ग्राफ को इतना लंबा खींच दिया कि मतलब जो ब्लेम थे, ये जो इशू था उसको और एक्सटेंड करते, तो मतलब नैरेटिव को एक्स मतलब स्ट्रेच कर दिया इस पूरे चार्जशीट में। कहने का मतलब एक लबादा दे दिया कागज़ों का। अब आप देखोगे जब हम क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में जो जजेस हैं वो किस तरीके से फंक्शन करते हैं, ये तो हो गया पुलिस का काम कि चार्जशीट इतनी लंबी बना देते हैं कि जो लॉ जो एक तरीके से इन्फोर्स करने के लिए जो हमारी जुडिशरी बैठी है, तो जुडिशरी में भी जो उसके वर्कर्स हैं ना, ऑफिसर्स हैं या फिर अपन जजेस जिनको बोलते हैं, वो लोग भी डिफ़िकल्टीज़ का सामना करते हुए दिखाई देते हैं। वो कैसे देखो, पहला इशू तो ये आता है कि पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया की अगर बात करें तो क्रिमिनल लॉ जजेस की बात करें तो हमारे यहाँ पर एक फाइन ट्यून देखी जा सकती है क्रिमिनल लॉ ज्यूरिसप्रूडेंस के अंदर। ठीक है, जब भी कोई क्रिमिनल लॉ से रिलेटेड कोई भी केस चल रहा हो, उसके ऊपर कोई भी कार्रवाई हो रही हो, तो इसमें एक <clears throat> इम्पोर्टेंट एट्रीब्यूट जो आता है ना क्रिमिनल लॉ में, तो वो जो चीज़ें आती हैं वो देखते हैं। एक तो पुलिस जो है वो डिस्ट्रस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखती है किसी भी केस को, अगर जब इन्वेस्टिगेट करती है ना पुलिस, तो विश्वास की बजाय वो डिस्ट्रस्ट को पहले दिमाग में लाती है, फिर इन्वेस्टिगेशन शुरू करती है। दूसरा कि वो जो क्वेश्चन करते हैं उसके लिए वो क्या सोच के करते हैं, उनकी डिज़ायर क्या होती है। दूसरा, इसके अलावा जो डॉक्यूमेंट होते हैं उनको किस इंटेंशन के साथ में वो देखते हैं, स्क्रूटनाइज करते हैं। ठीक है, इसके अलावा जो स्टेटमेंट्स दिए जा रहे हैं उनको स्केप्टिकली स्क्रूटिनाइज करना, कि उनके ऊपर डाउट पहले से दिमाग में रखना, फिर आप काम करते हो उस पर। तो कहने का मतलब हमारा जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उसमें पहले से ही नेगेटिव चीज़ें पड़ी है। कहने का मतलब कि हमने टारगेट ही कर लिया है कि जिनको एक तरीके से बोला गया है, अक्यूज़ किया गया है, उनको कन्विक्शन तक ले जाने का टारगेट हम लेके चलते हैं, बजाय इसके कि हम एविडेंसेस पे काम करें। आपको पता होगा कि जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं वहाँ पर जो इंटेलिजेंस सिस्टम है, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, इतना एडवांस्ड है कि वहाँ पर जो क्रिमिनल्स होते हैं उनको टॉर्चर नहीं करते हैं, वो एविडेंस बेस्ड काम करते हैं वो लोग। ठीक है, हमारे यहाँ पर थर्ड डिग्री टॉर्चर दिया जाता है और उगलवाया जाता है, जो कि आर्टिकल 22 है, उसको भी कहीं ना कहीं हम देख सकते हैं वहाँ पर भी एक इंडिविजुअल को प्रोटेक्शन मिलती है कि भाई वो खुद के अगेंस्ट में कोई स्पीच ऐसा ना दे जिसकी वजह से खुद ही वो क्रिमिनल साबित हो जाए। तो एविडेंस के बेसिस की बजाय हम ध्यान किस पे देते हैं? केवल और केवल डिस्ट्रस्ट पे, डाउट पे। इसका सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है जो वताली जजमेंट, जो दिल्ली राइट्स का केस आया ना, उससे रिलेटेड, क्योंकि इसमें जो सत्रह हज़ार पेजेस की जो एक चार्जशीट सबमिट की गई है, तो वहाँ पर उसी चार्जशीट को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने डिक्लाइन कर दिया जो बेल के लिए एक पिटीशन लगाई गई थी जो अक्यूज्ड है उनके द्वारा या उनके जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उनके द्वारा। तो आ, यहाँ पर सवाल ये आता है कि भाई आप इन्वेस्टिगेशन के बेसिस पे जो एविडेंसेस हैं आप उनको कंसिडर कर सकते थे ना, आपने ये चार्जशीट के बेसिस पे ही डिक्लाइन कर दिया। तो जो बेसिक जो आज जो लिबरल डेमोक्रेसीज है जहाँ पर जो प्रैक्टिसेस फॉलो की जा रही है उसके अगेंस्ट में जा रहे हो आप। तो कहने का मतलब ये है कि अब इस बेल को रिजेक्ट करने का एक इनएविटेबल रिजल्ट क्या होगा? इनएविटेबल का मतलब अपरिहार्य है, जिसको हम हटा नहीं सकते। अब इसका परिणाम क्या होगा कि जो इस मूवमेंट को <clears throat> sorry जो modern day second national movement बोला जा रहा है इसको, ठीक है, जो अपने खुद के राइट्स के लिए जो इंडिविजुअल्स फाइट कर रहे हैं, आप उनको जेल में बिठा दोगे और वो आने वाले कई दशकों तक वहीं पड़े रहेंगे और हो सकता है उनकी डेथ भी वहीं हो जाए। तो हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम किस तरीके से, एक तरीके से मतलब एक पार्शियल वे में एविडेंस को अवॉइड करके और क्लेम्स के बेसिस पे, स्टोरीज के बेसिस पे ही काम कर रहा है, ये एक अपने आप में दुखद बात है। पुलिस ने जब भी कोई ट्रायल किया है तो हमेशा ट्रिक्स पे ही काम किया है। जैसे इसका एग्जाम्पल दे रहे हैं कि विवियन बॉस का एक एग्जाम्पल है, ठीक है, उनके टाइम पे भी एक विवियन बॉस का एक एग्जाम्पल है। तो जो चार्जशीट सबमिट की जाती है उसमें बहुत ज़्यादा मतलब पेपर होता है। अब उन पेपर्स में जब जज ने उन चार्जशीट की पेपर्स को एक एक को जब स्क्रूटनाइज करना शुरू किया तो उन्होंने जो इन्वेस्टिगेशन इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर था ना, उसको ये बोला कि भाई आप एक एक शीट पेपर के ऊपर, एक पेपर शीट के ऊपर अपना नहीं दे सकते कि क्लेम की क्या केस है, जिससे कि हमारे लिए ईजी गोइंग हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जुडिशरी के लिए भी कितना मुश्किल हो जाता है। अच्छा, एक चीज़ मैं बताना भूल गया शुरू में कि हमारा जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है या क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम होता है उसके तीन पिलर होते हैं। पहला पुलिस, दूसरा जेल और तीसरा जुडिशरी। ये तीनों मिलकर के फिर बाद में क्रिमिनल क्रिमिनल जो होते हैं उनको कन्विक्ट करते हैं या फिर उनकी प्रोसीडिंग्स को हैंडल करते हैं, तीनों पिलर्स। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट का डिक्लाइन भी हम देख सकते हैं क्रिमिनल इश्यूज पे, जब एक इनकम टैक्स लॉ जिस एक जज का बैकग्राउंड था, मतलब जो सिविल इश्यूज को देख करके और उनको जज बना दिया गया और वो क्रिमिनल केस को हैंडल कर रहे हैं, और प्रोसीजर भी उन्होंने सिविल ही अपनाया, प्रिंसिपल्स भी सिविल ही अपनाया, और जबकि वो केस देख रहे हैं क्रिमिनल। तो आप देख सकते हो सुप्रीम कोर्ट की वर्किंग पर भी यहाँ पे सवाल उठाया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट की फंक्शनिंग में ये चीज़ अपन कोट कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमारा जो वाकई में प्योरिटी है ना, उसको कहीं ना कहीं अंडरमाइन करने की कोशिश की जा रही है, मतलब अंडरमाइन होता जा रहा है लगातार हमारा जो वेल सेटल्ड सिस्टम है। जो वताली केस है अभी जो दिल्ली राइट्स का, इसमें भी जो डिनाइल किया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, तो राइटर ये बोल रहे हैं कि भाई आप एविडेंसेस की बेसिस पे देखने देखते ना कि ट्रायल के टाइम पे जब एविडेंस एक्ट के बेसिस पे जो एविडेंसेस एडमिसिबल नहीं थे तो उनको, उन एविडेंसेस को सुप्रीम कोर्ट तो बुला ही सकता था ना कि भाई और क्या-क्या सबूत आप दिखाओ। तो जो चीज़ पहले एडमिसिबल नहीं है कुछ पर्टिकुलर केसेस में जहाँ पर एविडेंस एक्ट अप्लाई होता है, वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट तो बोल ही सकता है ना कि भाई एविडेंस क्या है आपके पास में कि हम आपको बेल दें। तो वो चीज़ कंसिडर करने की ज़रूरत थी। बात वही आ गई वेस्टर्न लिबरल डेमोक्रेसी जहाँ पे एविडेंस बेस्ड इन्वेस्टिगेशन होता है और हमारे यहाँ पर डिस्ट्रस्ट बेस्ड इन्वेस्टिगेशन होता है। यहाँ पर एक स्टोरी और बताते हैं कि एक माओइस्ट मिलिटेंट था, उसने कन्फेस किया पुलिस ऑफिसर के सामने कि साहब मैं एक माओइस्ट पार्टी का ही मेंबर हूँ और बहुत सारे टेररिस्ट ऑफेंसेस के लिए मैं कहीं ना कहीं अपने आप को रिस्पॉन्सिबल मानता हूँ। होता क्या है, अब इस कन्फेशन के स्टेटमेंट को पुलिस जो है वो गलत तरीके से यूज़ करना शुरू कर देती है और इस एक एविडेंस को जो कि वाकई में एडमिसिबल नहीं है, क्योंकि उसने स्टेटमेंट मुंह से ही तो बोला, वो कोर्ट में जाकर के भी तो झूठ बोल सकता था, पर इस इनएडमिसिबल इशू को या एविडेंस को पुलिस ने यूज़ किया और उस बंदे को 16 क्रिमिनल केसेस में फंसा दिया। ठीक है, और वो भी अलग-अलग स्टेट में, महाराष्ट्र में, झारखंड में, आंध्र प्रदेश में, क्योंकि इन तीनों रीजन में आप देखते हो माओइस्ट का चलता रहता है, नक्सलिज्म का जो अपन देखते हैं। ठीक है, तो ऐसे करके जब पता किया तो बारह, सोलह में से बारह केस तो ऐसे थे जिनकी एफआईआर में उस बंदे का नाम तक नहीं था। तो आप देख सकते हो कि कितना डिस्ट्रस्टेड वे में पुलिस ट्रीट करती है जिनके ऊपर भी ये एक्यूजेशन लगता है कि भाई ये क्रिमिनल्स हैं, इन्होंने क्राइम एग्जीक्यूट किया है। वो, वो बंदा सत्तर साल तक फिर जेल में रहा, उन्होंने अपनी लाइफ के बहुत इंपॉर्टेंट साल वहाँ बिताए, बीमारियाँ लग गई और अल्टीमेटली फिर बाद में बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ा। आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट ने फिर बेल दी उसको। बीस केसेस पेंडिंग थे, तो जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर जो थी, जो थे ना, जो वकील था जो सरकार की तरफ से लड़ रहा था, उसने ये कहा कि भाई बीस केसेज हैं इसके खिलाफ, आप कैसे फ्री कर रहे हो उसको। पर सुप्रीम कोर्ट ने जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर की जो, जो स्टेट की जो अपील थी ना, उस माओइस्ट को फ्री करने से, मतलब कि आप उसको बेल ग्रांट मत करो, पर सुप्रीम कोर्ट ने उसको डिसमिस कर दिया था। पर अल्टीमेटली पॉइंट ये आता है कि किस तरीके से पुलिस जो है वो अपने अपने फंक्शनिंग में पार्शियलिटी दिखाती है या फिर किस तरीके से फेस ऑफ, फेस सेविंग का काम करने की कोशिश करती है। ऐसे ही सिमिलर चीज़ अपन देख सकते हैं दिल्ली ट्रायल कोर्ट में भी, उसमें भी कुछ अक्यूज को छोड़ा गया था और ये कह के कि भाई आपके पास में एविडेंसेस नहीं है और जो एविडेंसेस हैं वो एडमिजिबल नहीं है। तो ये चीज़ सुप्रीम कोर्ट अभी भी फॉलो कर सकता था। इसी तरीके से पटियाला कोर्ट ने जो है उसमें उसमें भी फ्री कर दिया गया था, क्योंकि प्रोसिक्यूशंस जो हैं, प्रोसिक्यूशन जो कर रहे थे, इन्वेस्टिगेटर ऑफिसर्स जो थे वो फेल हो गए थे कि भाई इनका जो इंडिविजुअल जो था उसका मिलिटेंट्स के साथ में एसोसिएशन था, इसका कोई एविडेंस नहीं है आपके साथ में। तो अल्टीमेटली उस बंदे को कई दशकों तक अपनी लाइफ जो है वो जेल में बितानी पड़ी, जो उसकी प्रोडक्टिव लाइफ हो सकती थी। तो कहने का मतलब यहाँ पर यही आ रहा है कि किस तरीके से हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम काम करता है, तो ये अपने आप में ग्रेव सिचुएशन निकल के आती है। तो आज ये जो तीन जवानों को जो बेल नहीं दी गई है इस बेसिस पे कि भाई चार्जशीट जो है पुलिस ने सबमिट की है वो जो है उसके बेसिस पे, जबकि एविडेंसेस की बात ही नहीं की गई। जबकि इसके पहले दो केसेस अपन ने देखे, पटियाला कोर्ट और उधर हैदराबाद कोर्ट की बात की, दिल्ली कोर्ट की, दिल्ली ट्रायल कोर्ट की, तो उन्होंने भी तो फ्री किया ही ना, तो एविडेंस की तो बात अपने आप में आई जाती है, तो यहाँ पर भी एविडेंसेस बुलाए जा सकते हैं। तो अल्टीमेटली पॉइंट ये आता है कि जो स्क्रूटिनी हो, देखो निर्दोष को सज़ा नहीं मिलनी चाहिए, मेन बात यही है, ठीक है, ये अपना प्रिंसिपल भी है। तो चलिए ठीक है, होता है Discussion यहीं ख़त्म। Thank you.